मैं डॉक्टर पवन, राजकीय कन्या महाविद्यालय झालावाड़ से ईशावास्योपनिषद के आज के इस मंत्र व्याख्यान में आप सभी का स्वागत करता हूँ। छात्रों, अभी तक हमने मंत्र संख्या 16 तक का अध्ययन कर लिया है। आज हम <clears throat> मंत्र संख्या 17 का अध्ययन करते हैं। मंत्र संख्या 17 का वाचन करेंगे। वायुर्न वायुर्निल वायुर्निलम अमृतम मथेदम भस्मांतम शरीरम ओम कृतोस्मर कृतमिस्मर कृतोस्मर कृतमिस्मर। वायुर्निलम अमृतम अथेदम भस्मांतम शरीरम ओम कृतोस्मर कृतमिस्मर कृतोस्मर कृतमिस्मर। तो यहाँ पर पूर्व में जहाँ तक आत्म तत्व की चर्चा की गई और किस तरह से जो है परमात्मा क्या कहा गया कि हे प्रभु, परमात्मा आप ही विश्व नियामक हैं, विश्व नियंत्रक हैं, ज्ञानियों के परम लक्ष्य हैं। उसके पश्चात अब साधक जो है परमात्मा का दर्शन करने के पश्चात आनंदित होता हुआ अंत में यह प्रार्थना करता है ईश्वर से कि अथ वायु वायु अमृतम अनिलम प्रविशतु का अध्ययन करेंगे। अर्थात वायु यानी प्राणवायु जो है वह अमृतम अनिलम, अर्थात जो अविनाशी जो अनिल है, वायु है, उसके अंदर प्रविशतु यानी प्रवेश कर जाए, उसमें चली जाए। इदम शरीरम भस्मांतम, यह शरीर क्या है, भस्म हो जाए, यह शरीर समाप्त हो जाए और जो प्राणवायु है वह वह अम, अमृत जो समष्टि वायु है उसमें ये वष्टि वायु जो है समष्टि वायु में प्रवेश कर जाए। ओम कृतो, ओम यानी ओम ब्रह्मबोधक शब्द है, प्रणव जो है ब्रह्म का वाचक होता है, हम जानते हैं। तो ओम तो है परमात्मा, कृतो इस हे पुरुष भगवान, कृतो संबोधन में आया है, संबोधन एक वचन में, हे यज्ञ पुरुष भगवान, स्मर मेरा स्मरण करें, कृतम स्मर मेरे किए हुए कर्मों का स्मरण करें, मेरे किए हुए कर्मों का स्मरण करें। कृतो स्मर कृतम स्मर, हे यज्ञ पुरुष भगवान मेरा स्मरण करें और कृतम स्मर मेरे द्वारा जो कुछ भी कर्म किए गए हैं उनका स्मरण करें। तो यहाँ पर मेरे जो प्राण हैं सर, वह सर्वात्मक वायु रूप सूत्रात्मा को प्राप्त हूँ, क्योंकि वह शरीरों में आने जाने वाला जीव अमर है और यह शरीर केवल भस्म पर्यंत है। इसलिए अंत समय में हे मन, ओम का स्मरण कर, अपने द्वारा किए गए कर्मों का स्मरण कर, ओम का स्मरण कर, अपने द्वारा किए हुए कर्मों का स्मरण कर। तो यहाँ मन को जो है ईश्वर का प्रतिनिधि मान करके कि है तू जो है उस परम पिता परमात्मा का स्मरण कर और अपने किए हुए कर्मों का स्मरण कर, जो शुभ कर्म है उनका स्मरण कर। तो अर्थ हम दोनों प्रकार से ले सकते हैं। सारभूत अर्थ यह हुआ कि जो यह प्राणवायु है वह इस महावायु जिससे वायु उत्पन्न हुई है उस वायु में प्रवेश कर जाए, यह शरीर भस्म हो जाए और यह शरीर चूंकि भस्म पर्यंत है इसलिए हे मन, अब तू वस्तुतः जो तेरे द्वारा अच्छे किए हुए कर्म है उनका स्मरण कर, ईश्वर का स्मरण कर और ईश्वर का स्मरण कर। या इसका जो दूसरा अर्थ हम पूर्व में बता रहे थे कि हे ज्ञ पुरुष, आप मुझे स्मरण करें, मेरे द्वारा किए हुए कर्मों को याद करें, है ना, मुझे स्मरण करें और मेरे द्वारा किए हुए कर्मों का स्मरण करें। तो अथ अनंतरम वायु प्राणवायु अमृतम अमृतम समष्टि वायु प्रविशतु गच्छतु इदम पुरः दृश्यमानं शरीरम विग्रह भस्मांतम भस्म पर्यंतम ओम कृतो यज्ञ पुरुष स्मर माम स्मर कृतम विहित कर्म स्मर एवं। तो यहाँ पर परमात्मा से कामना की यह की गई है विनती कि हे प्रभु, आप मेरे को स्मरण रखें और मेरे किए हुए कर्मों का स्मरण रखें। दूसरा, जो अपने जीवात्मा अपने मन में स्थित है उसी को प्रतिनिधि मान करके भी कहा गया है कि तुम जो है अब अपने किए हुए अच्छे कर्मों का स्मरण करो। यह जो प्राणवायु है यह महा तत्व है, परम तत्व है, उसमें मिल जाए और यह शरीर भी भस्म हो जाए। अतः मृत्यु मृत्यु की ओर बढ़ते हुए वस्तुतः परमात्मा की ओर ही ध्यान रखना चाहिए। अपने मोह माया संसार का, अपनी उपलब्धियों, अनावश्यक भौतिक उपलब्धियों का व्यक्ति को स्मरण नहीं रखना चाहिए। तो यही पर यहाँ पर बात बताई गई है। और इस तरह से जो है व्यक्ति किस तरह से प्राण त्याग के समय क्या भावना उसकी होनी चाहिए, यहाँ यह महाज्ञान इस मंत्र में हमें दिया गया है कि मृत्यु के समय परमात्मा का स्मरण आवश्यक है। परमात्मा के नामों में ओम श्रेष्ठ है, है ना? तो मृत्यु के समय ओम का उच्चारण करके मेरा स्मरण करना चाहिए। परमात्मा, ये सही श्री कृष्ण ने गीता में कहा है कि ओम इत्येकाक्षरम ब्रह्म व्याहरण माम अनुस्मरण। तो इस तरह से जो गति होती है वह गति मृत्यु को प्राप्त करता है, वह परम तत्व को प्राप्त होता है। अंतकाले च मामेव स्मरण मुक्त्वा कलेवरम यह प्रयाति समद्भावम याति नास्तत्र संशया। ये भी परमेश्वर श्री कृष्ण ने गीता में कहा है। तो निष्कर्ष यह निकलता है कि मृत्यु का समय निकट जानकर स्थूल देह के में, स्थूल देह के मोह को छोड़ देना चाहिए और निरंतर परमात्मा का ध्यान एवं जप करना चाहिए। और परमात्मा के नाम के जप के लिए ओम सर्वोत्तम है। इससे स्थूल एवं सूक्ष्म शरीर से जुड़े अनेक जन्मों के सांसारिक आसक्ति के संस्कार नष्ट होंगे तथा उत्तम कर्मों और उपासनाओं के स्मरण से चित्त में पवित्रता और आनंद की अनुभूति होगी। ऐसी मृत्यु जो है हमें निश्चित रूप से उत्तम गति प्रदान करेगी। उसके पश्चात मंत्र संख्या अष्टादश को देखते हैं। अग्नि न सुपथा राय अस्मान विश्वानि देव वयुनानि विद्वान योद्यस्मज्जुहुराणमेनो भूयिष्ठाम ते नम उक्तिम विधेम। तो अग्निदेव को संबोधित करते हुए साधक कहता है कि हे अग्निदेव, अस्मान हमें राय अर्थात उस परम धन की प्राप्ति के लिए सुपथा यानी उत्तरायण मार्ग से, उत्तम मार्ग से नए यानी ले चलो। देव, हे प्रभु, हे ईश्वर, विश्वानी वयुनानि विद्वान, विश्वानी यानी सारे वयुना, वयुनानि यानी कर्मों को विद्वान यानी तुम जानने वाले हो। अस्मत् जुहुराणम, हमारे जो प्रतिबंधक जो ऐना यानी पाप हैं उनको युयोधि यानी निवारण कर दो। हमारे हो सकता है इस परमेश्वर की प्राप्ति में हमारे कुछ प्रतिबंधक पाप भी हों तो उन्हें तुम निवारण कर दो। ते भूयिष्ठाम नम उक्तिम विधेम, तुम्हारी हम जो भूयिष्ठाम यानी अत्यधिक बारंबार नम उक्तिम यानी नमस्कार के वचन तुम्हारे लिए हम विधेम यानी करते हैं। तो अग्नि, अग्निदेव, अस्मान, साधकान, राय परम धन प्राप्तये सुपथा उत्तम मार्गेण उत्तरायणेन वा, उत्तरायण दक्षिणायन दो मार्ग कहे गए हैं तो उत्तम मार्ग से न प्रापय देव ईश्वर प्रभो विश्वानी सर्वाणी वयुनानि कर्माणि विद्वान जानाति या विज्ञासी अस्मत् अस्माकं जुहुराणं प्रतिबंधकम एनः पापम युयोधि निवारय ते तव अग्निदेवस्य भूयिष्ठाम अत्यधिकाम नम उक्तिम नमस्कारोक्तिम या प्रणामोक्तिम विधेम कुर्मः परिचरेम वा। तो यहाँ पर अग्निदेव की स्पष्ट उपासना की गई कि हे अग्निदेव, आप ही वस्तुतः शरीर को भस्म करके हमारे परमात्मा से मिलन कराने वाले हो, तो आप हमें परम धन रूपी परमेश्वर के समीप पहुंचाने के लिए उत्तम मार्ग से ले चलो। अब हमारा शरीर नष्ट हो रहा है, नष्ट होने हम जा रहे हैं, तो हे अग्निदेव हमें भस्म कर, आप हमारे शरीर को भस्म करके आप हमें उत्तम मार्ग से ले चलो। आप हमारे सारे कर्मों को जानने वाले हो, लेकिन इसमें कुछ हमारे जो प्रतिबंधक कर्म हैं, पाप हैं, उनको तुम दूर कर दो, हमें पवित्र करके ले चलो। हम आपको बार बार नमस्कार करते हैं।
किस तरह से एक बिल्कुल बहादुर की तरह और परम पवित्र मन से ईश्वर को स्मरण करता हुआ, अग्निदेव को विनम्र प्रार्थना करता हुआ साधक अपना शरीर त्याग कर रहा है, उसका यहाँ पर बहुत अच्छा वर्णन किया गया है। तो हम आपकी उपासना करते हैं। तो इस मंत्र में मृत्यु काल में उत्तम गति चाहने वाले परम धन रूपी परमेश्वर के पास पहुँचने वाले उत्तम जीवात्मा की प्रार्थना है और यह प्रार्थना अग्निदेव से की गई है, जो ईश्वर से की जाने वाली प्रार्थना है। अग्निदेव हमारे व्यक्त से अव्यक्त जगत की कड़ी है, परमात्मा तक पहुँचने का माध्यम है। तो जीवात्मा यहाँ पर दक्षिणायन मार्ग से नहीं जाना चाहता, जो क्लिष्ट है, अधोगति देने वाला है। उत्तरायण मार्ग सुंदर कल्याणकारी मार्ग है, जो सुगति प्रदान करती है। हे अग्निदेव, आप इस मार्ग से हमें ले चलें तथा परमेश्वर के परम धाम तक पहुँचा दें। साथ में यह भी कहा गया है कि यद्यपि मेरे संज्ञान में मेरा कोई ऐसा कर्म नहीं है जो परमेश्वर तक पहुँचाने में प्रतिबंधक हो, फिर भी यदि कोई ऐसा कर्म हो जो मुझे स्मरण न हो तो उसे आप कृपा पूर्वक नष्ट कर दें। परमात्मा की प्राप्ति ही हमारा इष्ट है, यह मनोरथ हमारा पूर्ण कर दें। हम बारंबार आपको नमस्कार करते हैं। तो यहाँ पर इस प्रार्थना के साथ ही इस मंत्र के का एक तरह से मंत्र के साथ ही उपनिषद समाप्त होता है और उपनिषद के अंतिम दोनों मंत्र साधकों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। साधक अंत समय में अभिमान को त्याग कर सांसारिक मोह ममता से हटकर परमेश्वर का आश्रय ले लेता है, अपने को पूर्णतः परमात्मा को समर्पण कर देता है तो यह उसके लिए निश्चित रूप से कल्याणकारक होता है। वह मृत्यु के समय पूर्णतः शांत और निर्विकार होता है, जो सदगति के लिए आवश्यक है। गीता में भी कहा गया है कि यम यम वापी स्मरण भावम त्यजन्ते कलेवरम तम तम एवेति कौन्तेय सदा तद्भाव भाविता। अर्थात जिस भाव का स्मरण करता हुआ व्यक्ति मनुष्य शरीर त्याग करता है, वह सदैव उसी भाव से भावित होकर उसी को प्राप्त करता है। यदि मेरा स्मरण करते हुए शरीर त्यागता है तो उसे परम गति प्राप्त होती है। तो इस तरह से मंत्र संख्या अठारह का व्याख्यान समाप्त होता है और इसी के साथ जो है ईशावास्योपनिषद की समाप्ति होती है। आप इन सभी मंत्रों का व्याख्यान तैयार करेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। जयतु भारतम, जयतु संस्कृतम।